हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं सौरभ मिश्रा स्वागत करता हूं आपका अपने इस यूट्यूब चैनल ई Gurukul में। फ्रेंड्स, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना B L I two two one का फोर्थ यूनिट, जिस यूनिट का टाइटल है law of library science. Friends, हम लोग law of library science unit start करेंगे। ये हमारा नेक्स्ट क्लास रहेगा। और अगर आप स्ट्रक्चर देखें, कोर्स का स्ट्रक्चर देखें, तो उसमें मेनली आपको five law of library science पढ़ने हैं। फ्रेंड्स, आज की जो क्लास है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आपका ये जो चैप्टर है, ये जो टॉपिक हम लोग आज स्टार्ट करेंगे, वो ना सिर्फ आपके एकेडमिक्स एग्जाम्स के लिए, मतलब आपको B L I course complete करने के लिए, बट आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, जब आप नवोदय में, केंद्रीय विद्यालय में लाइब्रेरियन के लिए अप्लाई करेंगे एग्ज़ाम्स के, तो उस टाइम्स में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन के आता है। यहाँ से ज़रूर एग्ज़ाम्स में क्वेश्चन आते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आज की, बहुत ही कंसंट्रेट होकर आप चीज़ें को फॉलो करिएगा। और जिस तरह से हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे या जिस तरह से हमारी स्टडी स्टडी की स्ट्रेटजी होगी, उसको मैं आगे आपको बताता रहूँगा। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक। हमारा फर्स्ट टॉपिक है लॉ ऑफ Library Science. किसने बनाया था ये लॉ? हमारे डॉक्टर S.R. Ranganathan जी ने। Doctor S R Ranganathan, father of Indian library science, इनको भारत में पुस्तकालय अध्ययन का जनक कहा जाता है। सबसे पहले इन्होंने लंदन में जाके अपनी पढ़ाई कंप्लीट की, वहाँ से अपना एक्सपीरियंस लेने के बाद, पढ़ाई के बाद फिर वहाँ पे कुछ दिन लाइब्रेरी साइंस में काम किया, लाइब्रेरी में काम किया। उसके बाद फिर वो इंडिया आते हैं। इंडिया में उन्होंने मद्रास यूनिवर्सिटी में पहले एज ए लाइब्रेरियन काम किया। उसके बाद अपने जो एक्सपीरियंस थे उनके, उनको एक्सपीरियंस में जो भी उनके पास नॉलेज थी, उनको ध्यान में रखकर उन्होंने एक बुक पब्लिश की, जिसका नाम ही उन्होंने दे दिया five law of library science. और ये five law of library science बहुत ही बेसिक पिलर्स हैं Library Science की स्टडीज़ में। मतलब इनकी इन्हीं इन्हीं प्रिंसिपल्स के ऊपर एक नींव हमारी रखी हुई है Library Science की। और इंडिया में या वर्ल्ड में कहीं भी अगर लाइब्रेरी कोई फंक्शन कर रही है, तो उन्हीं उनके फंक्शन करने के पीछे जो जो प्रिंसिपल्स हैं वो हमारे इस इन लॉ में हमें देखने को मिलता है। तो इसी वजह से मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंस बताने की कोशिश की, ताकि आप कंसंट्रेट रहें इन इन सब चीज़ों के लिए। तो जैसा मैंने बताया, डॉक्टर S.R. Ranganathan जी ने अपनी बुक, जो उनकी बुक पब्लिश हुई थी नाइनटीन थर्टी वन में, उसमें इस लॉ ऑफ Library Science का उन्होंने वर्णन किया। और जब अभी हम लोग लॉ ऑफ Library Science पढ़ेंगे तो सिर्फ फाइव लॉ हमें पढ़ के, याद करके, समराइज़ करके नहीं ख़त्म करना है। इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होता है? इम्प्लीमेंटेशन का मतलब जो फाइव लॉ हैं, मान लेते हैं हम लोग पहला लॉ भी हम लोग पढ़ेंगे, तो उस पहले लॉ को कैसे, उस लॉ को कैसे इम्प्लीमेंट करें, ठीक है। Library Science में कहाँ से उनका इम्प्लीमेंटेशन होता है। और जो आपका एग्ज़ाम्स आएगा उसमें सिर्फ फाइव लॉ नहीं पूछ लिया जाएगा कि बताइए थर्ड लॉ क्या है, फोर्थ लॉ क्या है, First Law क्या है। ये तो पांच लॉ हैं, एक एक वर्ड के लॉ हैं, ये तो तुरंत याद हो जाएंगे। बट इनका इम्प्लीमेंटेशन ही इनकी मेन चीज़ है कि ये कैसे इम्प्लीमेंट किए जाते हैं। और एग्ज़ाम्स में इनके इम्प्लीमेंटेशन पे ही ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले लॉ से। हमारा पहला लॉ है books are for use. Books किसके लिए हैं? यूज़ करने के लिए हैं। मतलब आपको याद होगा हमारे घरों में लगभग सबके घरों में कुछ ऐसी बुक्स होती है, रिलीजियस बुक्स होती हैं, जिनको बहुत अच्छे से साफ़ सुथरा करके कपड़ों में लपेट के, है ना, उनको अलमारी में या पूजा घर में रख दिया जाता है। उनको छूना नहीं है, उनको मतलब बेटाइम उनको यूज़ नहीं करना है। तो कुछ उसी तरह की टेंडेंसी हमारे पहले भी Library Science में लोग करते थे। मतलब लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी में अलमीरा है, बहुत अच्छे से साफ़ किया, सफाई की उनकी, और बुक्स को बहुत अच्छे से अरेंज करके रखा हुआ है। मतलब सजावट की किताबें हैं, सजावट के लिए उनको रखा गया है, और उनको यूज़ करने के लिए रीडर्स के पास नहीं नहीं उसको मत छुओ, वो गंदी हो जाएगी, उसको ठीक से रखो, ये फट जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, इस तरह की चीज़ें लोग करते थे। तो डॉक्टर S.R. Ranganathan जी ने देखा कि बुक्स तो लाइब्रेरी में शो केस के लिए रखी हुई हैं, मतलब कि एक सजावटी सामान के रूप में उसका इस्तेमाल हो रहा है, जबकि रीडर्स को पढ़ने के लिए वो चीज़ें कम अवेलेबल हैं। इसलिए उन्होंने ये First Law बनाया जिसका नाम दिया उन्होंने books are for use, books are not for display, books are not for showcase, they are for use. उनका यूज़ करिए, उनको इस्तेमाल करिए, उनसे उनके अंदर जो नॉलेज है वो रीडर्स तक पहुंचाइए, उनमें जो इन्फॉर्मेशन है वो पब्लिक में डिस्ट्रीब्यूट करिए। वो सिर्फ अलमारी में या रैक्स में सजा कर रखने की सजावटी वस्तुएँ नहीं हैं, किताबों पढ़ने के लिए होती हैं, बुक्स आर फॉर यूज़. इसका इम्प्लीमेंटेशन देखते हैं फ्रेंड। जो भी, जो भी टॉपिक्स अभी हम लोग इम्प्लीमेंटेशन अगर आप अपनी बुक में देखें पेज नंबर 96 में दिया हुआ है, तो ये कुछ कम है, मतलब अगर आपके एकेडमिक्स में देखा जाए, एकेडमिक्स के दृष्टिकोण से थोड़ा सा कम है, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा जो भी हमारे पास एमलिप में या नेट जे आर एफ के स्टूडेंट्स के लिए चाहिए होता है, मैंने उसको थोड़ा सा यहाँ दिया। और मैं इन सब सारे इम्प्लीमेंटेशन पॉइंट टू पॉइंट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेंशन कर दूंगा, आप नोट करने के लिए या नोट्स बनाने के लिए अपने वहाँ पे वहाँ से इनको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग First Law का इम्प्लीमेंटेशन पढ़ना शुरू करते हैं। पहला इम्प्लीमेंटेशन है, इसमें पूरे टोटल 9 इम्प्लीमेंटेशन होंगे, तो मैं पहला इम्प्लीमेंटेशन पढ़ रहा हूँ। पहला है Open Access. Open Access का मतलब लाइब्रेरीज़ की बुक्स को ओपन करिए, वो किताब अलमीरा के अंदर, वो शोकेस के अंदर रखने के लिए नहीं है, उनको खुला रखिए। मतलब अब ऐसा नहीं है कि अलमारी एकदम पूरी खोल के रख दीजिए, कोई भी आए कुछ भी ले जाए, कीड़े मकोड़े लगे, ऐसा नहीं, बट उनके अंदर जो ताले लगे रहते हैं उनको आप ओपन रखिए। मतलब यूज़र अगर आए तो वो फ्री फील करे अपने आप को अलमीरा के पास जाने जाकर वहाँ से जो भी उनको रिक्वायर्ड मटेरियल्स हैं, बुक्स हैं, वहाँ पे उसको लेने का। तो Open Access का मतलब है कि लाइब्रेरियंस को इस तरह का एटमॉस्फेयर बनाना है लाइब्रेरी के अंदर, ताकि रीडर आकर अपने आप को फील फ्री करे चीज़ों को पढ़ने के लिए, चीज़ों को स्टडी करने के लिए। नेक्स्ट है सेकेंड इम्प्लीमेंटेशन, वो है Location. लाइब्रेरीज़ की Location ऐसी हो जो ईज़िली एक्सेसिबल हो। मान लेते हैं हम लोग स्कूल की लाइब्रेरी की बात करें या मैं पब्लिक लाइब्रेरी की बात करूं, अगर मैं पब्लिक लाइब्रेरी की बात करूं तो आ, हमारा जो पब्लिक लाइब्रेरी है वो किसी शहर के एकदम दूर दराज के इलाकों में हो, जहाँ मतलब न ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी हो, न रोड हो, न सड़क हो, है ना, उस तरह के एरिया या उस तरह के लोकेशंस में अगर लाइब्रेरी आप बना देंगे तो कौन जाएगा, कौन सा पब्लिक इंटरेस्ट लेके जाएगा वहाँ पे इस लाइब्रेरी को पढ़ने के लिए। इसलिए लाइब्रेरीज़ को बनाने की जो Location होनी चाहिए वो सेंटर ऑफ the city होनी चाहिए। अगर आप पब्लिक लाइब्रेरी बना रहे हैं तो सेंटर में बनाइए सिटी के, ठीक है, जो पॉश इलाका है, जो सिविल लाइंस का इलाका है या जहाँ पे ज़्यादा लोगों की भीड़ है वहाँ पे बनाइए। अगर आप स्कूल्स में बना रहे हैं, कॉलेजेस में लाइब्रेरी बना रहे हैं तो सेंटर ऑफ the campus बनाइए। कैंपस के एकदम कोने में जहाँ पे कहीं स्टोर स्टोर का काम रखता हो वहाँ पे एक लाइब्रेरी बना बना देने से चीज़ें सही नहीं होंगी। इसलिए लाइब्रेरी को एक ऐसी जगह पे लोकेट करिए जहाँ पे ईजिली एक्सेस किया जा सके लोगों के द्वारा। Library hours, third implementation. Library hours क्या है? Library Hours का मतलब हुआ कि ऐसे टाइम लाइब्रेरी का जो ड्यूरेशन है, लाइब्रेरी कब खुलेगी कब बंद होगी, वो ऐसा ना हो कि सबके लिए ऑड हो और लाइब्रेरियन के लिए सुविधाजनक हो। मतलब जब लाइब्रेरियन को अच्छा लग रहा है तब वो लाइब्रेरी खोल रहा है, और जब पब्लिक इंटरेस्टेड है, जिस टाइम में पब्लिक के पास फ्री टाइम है, उस टाइम पे लाइब्रेरी आवर्स या लाइब्रेरीज बंद हैं। तो लाइब्रेरी आवर का भी ध्यान रखना, वो डिपेंड कर सकता है स्कूल की लाइब्रेरी है कि कॉलेज की लाइब्रेरी है। जैसे मैं आ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस, यूनिवर्सिटीज़ की लाइब्रेरी तो 24 घंटे खुली रहनी चाहिए। कौन सा स्टूडेंट्स दिन में पढ़ रहा है, कौन सा स्टूडेंट रात में पढ़ रहा है, ठीक है, किस स्टूडेंट ने अपने टाइम टेबल को इवनिंग के हिसाब से, मॉर्निंग के हिसाब से, आफ्टरनून के हिसाब से या नाइट के हिसाब से बना रखा है, आप उसके हिसाब से लाइब्रेरीज़ को कहें। और लाइब्रेरीज़ तो यूनिवर्सिटी लेवल पे जाकर, कॉलेज लेवल पे जाकर या पब्लिक लाइब्रेरी पे ज़्यादातर लेट नाइट तक लाइब्रेरीज़ को खुले रखना चाहिए, ताकि यूज़र्स अपने आवर्स के हिसाब से लाइब्रेरी में आकर बुक्स को एक्सेस कर सकें। हमारा नेक्स्ट फोर्थ इम्प्लीमेंटेशन है First Law Of Library Science का, वो है Library Building and Furniture. Libraries की बिल्डिंग और लाइब्रेरीज़ का Furniture ऐसा होना चाहिए कि बुक्स are for use वाला जो लाइब्रेरी लॉ है वो इम्प्लीमेंट हो सके। मतलब लाइब्रेरी में पढ़ने के लिए, बैठने के लिए, शांति का एनवायरनमेंट बनाने के लिए आपको ऐसे फर्नीचर्स प्रॉपरली अरेंज करने पड़ेंगे, बुक शेल्फ को इस तरह से मेंटेन करना पड़ेगा कि लाइब्रेरी ईजी एक्सेसिबल हो सके। किसके लिए? रीडर्स के लिए और स्टूडेंट्स के लिए। मान लीजिए कुछ ऐसी बुक्स बहुत ऊपर रखी हैं जिनका कोई आ, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, लेकिन वो बच्चों को बचाने के लिए बच्चे बार बार उसकी डिमांड ना करें, एकदम ऊपर टांग दिया गया है। या फिर पब्लिक लाइब्रेरी है और पब्लिक लाइब्रेरी में जो पब्लिक Furniture है, मतलब पब्लिक लाइब्रेरी बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी होनी चाहिए और वहाँ पे Furniture छोटे छोटे बच्चों की तरह रखे हुए हैं, लोग कंजस्टेड फील कर रहे हैं, फील फ्री नहीं कर रहे हैं। लाइब्रेरी की जो बिल्डिंग है उसका एटमॉस्फेयर ठीक नहीं है, हवा ठीक से नहीं आ रही है, एयर का प्रॉपर उसमें इन और आउट का कोई प्रावधान नहीं गया है, सनलाइट प्रॉपर नहीं है। तो ऐसा करने से रीडर्स क्या होते हैं, हतोत्साहित होते हैं कि हम क्यों आए यहाँ पे, एटमॉस्फेयर अच्छा नहीं है, फैसिलिटी अच्छी नहीं है, हम नेक्स्ट टाइम से विजिट नहीं करेंगे। तो ये प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है Library Science का और फिर हमारा first law of library science यहाँ पे फेल होता है। फोर्थ है book selection policy. Book selection policy का मतलब जब आप लाइब्रेरी के लिए बुक सेलेक्ट कर रहे हो तो कुछ ऐसी बुक सेलेक्ट करिए जो आपके रीडर्स के लिए यूज़फुल हो। आपका स्कूल सपोज़ करते हैं आपका स्कूल वन टू एट तक का है, एग्जांपल कोई स्कूल वन टू एट तक का स्कूल है और वन टू एट के स्कूल में आपने बुक्स लगा रखी है यूनिवर्सिटी लेवल की, बच्चों को स्पेस साइंस के बारे में, बच्चों को एरोडॉन स्पेस रिसर्च के बारे में या फिर डीआरडीओ के बारे में, इसरो के बारे में आप ऐसी बुक्स रखें हैं क्लास वन टू एट बच्चों के लिए। इनरिलेवेंट जो आप बुक सेलेक्ट कर रहे हैं बच्चों के लिए या किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए, college, school, university, public, digital, है ना, वर्चुअल, किसी भी लाइब्रेरी के लिए आप कुछ इस तरह की बुक सेलेक्ट करिए जहाँ पे आपका रीडर इंटरेस्टेड हो। मान लीजिए आप एक एक शहर में रहते हैं, आपका जो शहर है वो एक बी ग्रेड या सी ग्रेड का शहर है, वहाँ पे ज़्यादातर लोग हिंदी भाषी हैं, हिंदी भाषा बोलने वाले हैं और आपकी लाइब्रेरी में ज़्यादातर मैगज़ीन्स, ज़्यादातर जो जर्नल्स आ रहे हैं वो इंग्लिश में आ रहे हैं, वो तमिल लैंग्वेज में आ रहे हैं, वो उड़िया में आ रहे हैं, न्यूज़पेपर आपने इंग्लिश और तमिल, तेलुगु, मलयालम के लगा रखे हैं, तो कहाँ से आएंगे रीडर्स? वैसे ही बहुत कम यूज़ कर रहे हैं लाइब्रेरीज़ को, पब्लिक लाइब्रेरीज़ को, और आप ऐसी सुविधाएं देकर रीडर्स को और ज़्यादा डीमोटिवेट कर रहे हैं, तो हमारा First Law फेल हो जाएगा। इसलिए Book Selection Policy, बुक्स को सेलेक्ट करते समय जब लाइब्रेरियंस और लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन बुक्स का सिलेक्शन करें तो इन चीज़ों का ध्यान रखें कि वो रीडर के इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर बुक्स को बुक्स का सिलेक्शन करें। Next, library techniques. Library techniques कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं जहाँ पे रीडर और लाइब्रेरियन या Library Staff अपना टाइम बचा सकें, अपना भी टाइम बचा सकें और रीडर्स का भी टाइम बचा सकें। अगर रीडर्स और लाइब्रेरियंस दोनों का टाइम बचेगा तो जाकर लाइब्रेरी और लाइब्रेरी की सर्विसेज सार्थक साबित होंगी और लोग ज़्यादा ज़्यादा तक लाइब्रेरी में आने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट है Publicity. लाइब्रेरीज़ में आई हुई आपके जितने भी रिसोर्सेज हैं उनकी आप Publicity करिए। Publicity का मतलब है कि उनको कहीं आगे डिस्प्ले बोर्ड, लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी के आगे डिस्प्ले बोर्ड है, वहाँ पे बताइए कि आप हमारे इस मंथ में ये मैगज़ीन्स, इन पीरियोडिकल्स या ये न्यू बुक्स, उनको हम लोग बोल देते हैं न्यू अराइवल्स, जो नई चीज़ें आई हैं हमारी लाइब्रेरी में उनको डिस्प्ले करिए, या जो सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली बुक्स हैं उनके बारे में बताइए। कुछ ऐसे रीडर्स जो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं आपके लाइब्रेरी में उनके बारे में बताइए। कुछ उनको प्रोत्साहित करने के लिए कुछ गिफ्ट या मेडल, सर्टिफिकेट्स, कुछ इस तरह से चीज़ें करिए ताकि उनकी Publicity हो सके और और रीडर्स क्या कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी लाइब्रेरी में आने की कोशिश करें। नेक्स्ट है Library Staff. हमारा Library Staff बहुत मॉडर्न और बहुत एजुकेटेड, टैलेंटेड, अपने काम के लिए वर्क एफिशिएंट होना चाहिए, जिससे वो लाइब्रेरी का और रीडर्स का दोनों का टाइम सेव करके चीज़ें अच्छे से मैनेज कर सकें। नेक्स्ट है Reference Service. मान लेते हैं Reference Service क्या है।
आपकी लाइब्रेरी में कोई एक स्पेसिफिक टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेरी आई या किसी रीडर ने आपसे वो बुक मांगी, बट आपकी लाइब्रेरी में वो बुक अवेलेबल नहीं है, तो आप उसको गाइड करिए, उसको रेफ़र करिए कि आ, हमारी लाइब्रेरी में आपके द्वारा ये मांगी गई किताब या बुक, ये डॉक्यूमेंट नहीं अवेलेबल है, बट I know कि ये बुक, ये मैगज़ीन या ये डॉक्यूमेंट्स आप इस स्पेसिफिक लाइब्रेरी में जाकर एक्सेस कर सकते हैं। तो उनको रेफ़र करिए, अगर आपके पास वो रिसोर्स अवेलेबल नहीं है तो आप उनको रेफ़र करिए कि वो इस प्लेस पे जाकर वो एक्सेस कर सकें, वो डॉक्यूमेंट्स को एक्सेस कर सकें। तो फ्रेंड्स, ये हमारे वन टू नाइन, मैं इन सब का डिस्क्रिप्शन में आपको देने वाला हूँ इन्फॉर्मेशन, आप वहाँ से एक्सेस करिए। और मैंने जो अभी तक डिस्कस किया वो हमने डिस्कस किया First Law के इम्प्लीमेंटेशंस को। ये चीज़ें आपके बुक में बहुत डिटेल में नहीं मेंशन है, बट एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव के हिसाब से मैंने आपको ये चीज़ें बताई हैं, तो आप ये अच्छे से पढ़िएगा। बुक्स में भी आपके पास चार पांच इम्प्लीमेंटेशंस के बारे में लिखा गया है। मेनली हम लोग ये देख रहे हैं कि लॉज को कैसे प्रैक्टिकल फील्ड में जाकर इम्प्लीमेंट किया जाता है। हमारा जो Second Law है, Second Law है Every Reader his और हर बुक। हर रीडर की अपनी एक बुक होती है, मतलब हर आपकी एक लाइब्रेरी है, उस लाइब्रेरी में लेट सपोज़ वन लाख किताबें हैं, तो क्या जो एक नए रीडर आएगा वो उन सभी वन लाख बुक्स को रीड करेगा? नहीं। कुछ स्पेसिफिक बुक्स होंगी जहाँ पे उसका इंटरेस्ट होगा, जो बुक्स उसको बहुत अच्छी लगेंगी, वो कुछ उन्हीं पाँच छः बुक्स को ही या दस पंद्रह बुक्स को ही आपकी लाइब्रेरी में ढूंढना चाहेगा। तो उन एक लाख बुक में से उस वही दस पंद्रह बुक जो एक रीडर को पसंद है, जिसका जिसमें उसका इंटरेस्ट है, उसको कहाँ कैसे पहुँचाया जाए, उसके बारे में हमें ये लॉ बताता है। बुक्स हम हम जो अभी Third Law पढ़ेंगे, आप देखिएगा Second Law और Third Law एक दूसरे को रेसिप्रोकल करते हैं, मतलब एक दूसरे के अपोजिट हैं। Second Law आपका बताता है कि हर बुक को उसके रीडर तक पहुंचाइए। Every book every reader his book, मतलब रीडर को पहुंचाओ किसके पास, उसकी बुक के पास। जो रीडर है, आपकी लाइब्रेरी बहुत वास्ट है, बहुत बड़ी है, लेकिन उस सबसे बड़ी लाइब्रेरी में से जो रीडर है उसको उसकी बुक तक आपको पहुंचाना है, उसके बारे में हम लोग ये डिस्कस करेंगे। हमारा इसका इम्प्लीमेंटेशन देखते हैं, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ Second Law. इसमें आपको चार मेनली इम्प्लीमेंटेशन देखने को मिलेगा और जैसे कि आपकी बुक में भी लिखा है, इसमें कुछ ऑब्लिगेशंस बताए गए हैं, मतलब कोई कुछ ऐसे दायित्व हैं, चार पांच दायित्व बताए गए हैं इस लॉ को इम्प्लीमेंट करने में। अगर ये इन दायित्वों को पूरा किया जा सके तो हमारा Second Law इम्प्लीमेंट हो जाएगा अच्छे से प्रैक्टिकली फील्ड में। तो पहला जो इसका इम्प्लीमेंटेशन है वो है Obligation of the state. State को ये दायित्व दिया जा रहा है, स्टेट को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है कि आप लाइब्रेरीज़ को इस तरह से इस जगह पे इस्टेब्लिश करिए जैसे गवर्नमेंट लाइब्रेरी, स्टेट गवर्नमेंट की लाइब्रेरीज होती हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट्स की लाइब्रेरी होती हैं, स्टेट लाइब्रेरीज़ होती हैं, हमारी जो पब्लिक लाइब्रेरीज़ होती हैं, उनको ऐसी जगह पे इस्टेब्लिश करिए, इस तरह से उनको बनाइए ताकि सभी रीडर्स अपनी बुक तक पहुंच सकें। मतलब रीडर्स को प्रमोट करने के लिए लाइब्रेरीज़ की लाइब्रेरीज़ को सेटअप करने में, लाइब्रेरीज़ को रिसोर्स रिसोर्सफुल बुक्स देने में, लाइब्रेरी को रिसोर्सफुल वर्कर्स देने में स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बताई गई है कि अगर आप स्टेट यानी राज्य यानी सरकार, केंद्र सरकार या राज्य सरकार, दोनों इस बात को दृढ़ निश्चय कर लेंगे कि हमें अपने सोसाइटीज़ को डेवलप करने के लिए, इकोनॉमिकल सोसाइटी बनाने के लिए, नॉलेज सोसाइटी बनाने के लिए, इंफॉर्मेटिव सोसाइटी बनाने के लिए लाइब्रेरीज़ को सेटअप करना है, तो लाइब्रेरी सेटअप करिए, कुछ ऐसे सेस लगाइए, कुछ इस तरह से टैक्स लगाइए ताकि उन टैक्सेस का इस्तेमाल सिर्फ लाइब्रेरी के डेवलपमेंट के लिए हो सके, लाइब्रेरी के वेलफेयर के लिए हो सके। और ये राज्य को जिम्मेदारी जाती है कि आप ऐसी लाइब्रेरी सेटअप करिए ताकि रीडर्स कहाँ पहुँच सके, अपनी बुक्स के पास। सेकेंड ऑब्लिगेशंस दिया गया है obligation of the library authority. Library authority और Library Staff अंतर होता है। Library Authority में वो लोग इंक्लूड होते हैं जो लाइब्रेरी के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, लाइब्रेरी कैसी है, कब वर्किंग आवर बनेगा, कौन सी बुक्स आएंगी, ठीक है। और जो डायरेक्ट कांटेक्ट करते हैं किससे, स्टाफ से, सॉरी, जो डायरेक्ट कांटेक्ट करते हैं रीडर से, वो कहलाते हैं Library Staff. और जो एजेंसीज़ या एजेंट्स, सॉरी, जो अथॉरिटीज़ होती हैं, जो डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में उनका मैनेजमेंट में पार्ट होता है, वो कहलाती हैं अथॉरिटीज़। तो अथॉरिटीज़ के ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है इस लॉ के अकॉर्डिंग? इस लॉ के अकॉर्डिंग अथॉरिटीज़ ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं कि आप अपनी लाइब्रेरीज़ में जो बुक्स का सिलेक्शन करिए, लाइब्रेरीज़ की जो बिल्डिंग बनाइए, लाइब्रेरीज़ में जिस तरह का Furniture रखिए, वो इस तरह से बनाइए कि रीडर्स अपनी बुक्स तक ईजिली पहुँच सके, ठीक है। रीडर्स को हमें पहुंचाना है उसकी बुक तक। बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, उस बहुत बड़ी लाइब्रेरीज में जो स्पेसिफिक रीडर है, जिसकी कुछ स्पेसिफिक डिमांड्स हैं, उसकी रिक्वायरमेंट है, वहाँ तक पहुंचाना है। और अगर हमारी बिल्डिंग, Furniture, हमारे स्टाफ बहुत इक्विप्ड रहेगा तो वो चीज़ें बहुत ईजिली पहुँच जाएंगी। नेक्स्ट हमारा ऑब्लिगेशन दिया गया है obligation of the library staff. Staff जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करता है किससे, रीडर के साथ। तो रीडर को हेल्पफुल होना चाहिए, रीडर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ये ड्यूटी होती है कि वो रीडर को हेल्प करे। स्टाफ की ड्यूटी होती है कि वो रीडर को हेल्प करे। अब रीडर अगर सपोज़ करिए आपसे कोई डिमांड करे और आप बोले नहीं अभी ये बुक हमारे पास नहीं है, या आप नहीं उस समय अपने आप को परेशान करना चाहते हैं कि मैं क्यों जाऊँ वहाँ से बुक लेकर आऊँ, फिर उसको दूँ, फिर एंट्री करूँ, तो अगर आप इस तरह के स्टाफ्स आपकी लाइब्रेरी में हैं तो रीडर को उसकी बुक नहीं मिल पाएगी। तो आप ये इसीलिए ये लॉ रीडर को, स्टाफ को ये ऑब्लिगेशन देता है कि आप अपने स्टाफ्स की प्रॉपर ट्रेनिंग करिए, उनको प्रॉपर एजुकेशन दीजिए, उनको अपने ड्यूटीज़, अपने जो एथिकल मॉरलिटीज़ हैं उनको बारे में बताइए और रीडर्स को उसकी बुक तक पहुंचाइए। नेक्स्ट ऑब्लिगेशन दिया गया है रीडर्स को, obligation of the reader. Reader को ये ऑब्लिगेशन दिया गया है कि अगर आपको ये बुक लेके जाएं कभी, मान लीजिए एक बुक है जिसकी बहुत डिमांड है लाइब्रेरी में, पाँच छः रीडर्स हैं जो वो सेम बुक पढ़ना चाहते हैं। अब अगर आप रीडर हैं, आपने वो बुक इशू कराई, आपको वो बुक मिली, आप घर लेके गए, आप बहुत कैजुअली अन प्रिडिक्टेड वे में आपने उसको लॉन्ग टाइम तक होल्ड के रखा। आपको बोला गया था वन वीक के बाद या टेन डेज़ के बाद आप उसको रिटर्न करिएगा, बट आप ट्वेंटी डेज़, थर्टी डेज़ और इवन की और भी लंबे टाइम तक आपने उसको होल्ड कर लिया। अब जो बुक है वो वो आप ही के पास है और जो उसके और रीडर्स हैं वो उसको एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। तो ये इसलिए लायबिलिटी रीडर्स को भी दी गई है कि रीडर्स भी इस चीज़ को फॉलो करें कि उनकी भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो रिसोर्स वो लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर रहे हैं उसको इस तरह से इस्तेमाल करें, इस बात को ध्यान में रख कर इस्तेमाल करें कि मेरे बाद इसका सोर्स, इस रिसोर्स का इस्तेमाल कोई और भी करने वाला है। उसमें से पेजेस ना फाड़ें, उसमें से उसको अनप्रिडिक्टिव वे में, मतलब अनऑथराइज्ड वे में उसको आप किसी तरह से डैमेज ना करें। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रीडर को है कि वो प्रॉपरली जिस तरह से वो रिसोर्स लेकर गया था अपने घर, वापस उसी तरह से उसको लेकर आए। ये चार ऑब्लिगेशंस हमने देखे रीडर्स के लिए थे जो second law of library science को इम्प्लीमेंट करवाते थे। Now our third law is every book its reader. ठीक है, अब हर बुक को उसके रीडर तक पहुंचाना है। अभी हमने क्या पढ़ा Second Law तक कि रीडर को उसके बुक तक पहुंचाइए, और अब हम देख रहे हैं बुक को रीडर तक पहुंचाना है। Every book its reader, हर बुक का कोई ना कोई एक पाठक होता है। इसके हिसाब से इसका इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट देखते हैं। फिर से हम लोग एट इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे इस लॉ का। सबका सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से लेकर नोट्स में इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। थर्ड लॉ का इम्प्लीमेंटेशन है Open Access. ऑब्वियसली बात है, अभी हम लोग क्या देखने वाले हैं कि every book its reader, book को कहाँ पहुँचाना है, रीडर के पास। और रीडर के पास पहुँचाने के लिए Open Access, लाइब्रेरीज़ को, विंडोज़ को, अलमीराज को खोलना पड़ेगा। ठीक है, उसको Open Access देना पड़ेगा। जो रीडर है वो फ्री फील करे अपने आप को लाइब्रेरी में आकर किसी भी अलमीरा से, किसी भी जो भी उसकी रिक्वायरमेंट है वहाँ से वो बुक लेने का। तो लाइब्रेरी को ओपन रखना है हमेशा, इस तरह का एटमॉस्फेयर बनाना है लाइब्रेरी में कि रीडर बहुत फ्री फील करे, तभी तो उसकी बुक कहाँ तक पहुँच पाएगी, रीडर तक। मतलब हर बुक उसके रीडर तक पहुँच पाएगी और हमारा थर्ड लॉ इम्प्लीमेंट हो पाएगा। सेकेंड इम्प्लीमेंटेशन है थर्ड लॉ का Book Selection. ऑब्वियसली बात है, हमने पहले भी डिस्कस किया, Book Selection करते समय अपने रीडर्स के इंटरेस्ट, उनके व्यू, उनकी लैंग्वेज, इन सब का ध्यान रखना है ताकि सही बुक सही रीडर के पास पहुंच सके। Third, shelf arrangement.
शेल्फ़ को बहुत प्रॉपरली अरेंज करिए। लाइब्रेरी में बहुत ज़्यादा रिसोर्स होते हैं, बहुत ज़्यादा बुक्स होती हैं, तो हर शेल्फ्स में आप नंबरिंग करिए, हर शेल्फ्स के ऊपर लेबलिंग करिए कि इस शेल्फ़ में आपको हिंदी की बुक मिल सकती है, इस बुक में आपको, इस शेल्फ़ में आपको इंग्लिश मिल जाएगी, यहाँ पे आपको मैथ्स मिल जाएगी, यहाँ पे आपको साइंस मिल जाएगा। अगर हर शेल्फ़ को आप प्रॉपरली अरेंज करेंगे, उसकी नंबरिंग करेंगे, तो रीडर बहुत ईजिली अपनी बुक तक पहुंच सकता है। या मैं जो थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग कहूँ तो हर बुक अपने रीडर तक बहुत ईजिली पहुंच जाएगी अगर Open Access दिया जाए और अपने बिल्डिंग्स को और अपने शेल्फ्स को बहुत अच्छे से अरेंज किया जाए। नेक्स्ट हमारा है ईजिली एक्सेसिबिलिटी। हम लोग इसी में ही करेंगे ईजिली एक्सेसिबल, मतलब Furniture का जो रख रखाव है, जो शेल्फ्स का रख रखाव है, जो शेल्फ्स का अरेंजमेंट है, मतलब एक शेल्फ अगर हिंदी की इधर है तो दूसरी किसी और कोने में है, फिर अगर एक मैथ की इधर है तो दूसरी किसी, किसी और कोने में, नहीं, ऐसा नहीं। एक प्रॉपर अरेंजमेंट आप बनाइए शेल्फ्स का और उन उन्हीं अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग, नंबरिंग करने के अकॉर्डिंग, शेल्फ्स की लेबलिंग करने के अकॉर्डिंग लाइब्रेरी को ईजिली एक्सेसिबल बनाइए ताकि बुक्स अपनी रीडर तक पहुँच सकें। नेक्स्ट है Cataloguing. Cataloguing अभी हम लोग आगे बहुत डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं, एक अलग ही पूरा चैप्टर है Cataloguing के ऊपर, लेकिन बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए Cataloguing लाइब्रेरियंस की हेल्प के लिए होता है कि अगर आप बुक्स को, बुक्स की जो बेसिक डिटेल्स हैं, इसका राइटर कौन है, इसके ऑथर कौन है, इसके को ऑथर कौन है, ये कब पब्लिश हुई थी, कितने नंबर ऑफ पेजेस हैं, इन सब की डिटेल्स अगर पब्लिशर सॉरी लाइब्रेरियन के पास रहेगी तो अगर लाइब्रेरियन से कोई डिमांड करता है कि हमें इस ऑथर की बुक चाहिए, हमें इस राइटर की बुक चाहिए, या हमारे बुक का जो टाइटल है मुझे इस टाइटल की बुक चाहिए, तो लाइब्रेरियन अपने सिस्टम पे या अपने जो एक्सेशन रजिस्टर है वहाँ से देखकर बहुत ईजिली रीडर को ये बुक अवेलेबल करा सकता है। Reference Service, जैसा पिछले बताया था, अगर आपके पास कोई बुक अवेलेबल नहीं है तो उसको आप रेफ़र करिए कि आप इस लाइब्रेरी में चले जाइए या इस डॉक्यूमेंटेशन सेंटर के पास जाइए तो आपको ये बुक मिल सकती है। ये Reference Service है। Publicity, ऑब्वियस सी बात है, नई चीज़ें आई हैं आपके पास, नए डॉक्यूमेंट्स आए हैं तो आप उसको पब्लिश करिए, Publicity करिए नए रिकॉर्ड्स को, नए नए जो आपके पास बुक्स आई हैं, नए डॉक्यूमेंट्स आए हैं, उनको आगे बाहर पब्लिश में करिए। अगर आपने आप डिजिटल माध्यम से जुड़े हैं तो आपकी वेबसाइट में उसका इम्प्लीमेंटेशन हो चाहिए, व्हाट्सएप ग्रुप में उसको फॉरवर्ड करिए, लाइब्रेरी के आगे जो डिस्प्ले बोर्ड है वहाँ पे इसको लगाइए कि हमारे यहाँ पे इस मंथ के लिए ये न्यू अराइवल्स, इस समय ये बुक्स हैं, ये मैगजीन्स आई हैं, इस इस जर्नल्स की हमने मेंबरशिप ले रखी है, तो आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। Publicity करना उनके रीडर्स को उनकी बुक तक पहुंचाना है या बुक्स को उनके रीडर तक पहुंचाने का एक माध्यम है। नेक्स्ट है Extension Services. आप हमेशा अपनी लाइब्रेरी को एक कदम फॉरवर्ड, मतलब एक्सटेंड करने के लिए, लाइब्रेरी में और ज़्यादा स्पेस बनाने के लिए और ज़्यादा बुक्स को रखने के लिए एक स्पेस बना के रखिए और इसी को हम लोग बोलते हैं Extension Services. ये हमने अभी तक पढ़ा, जो भी मैंने आठ टॉपिक्स अभी इम्प्लीमेंटेशन के डिस्कस किए, ये हमने डिस्कस किए थर्ड लॉ के इम्प्लीमेंटेशन, सबके डिस्क्रिप्शन में आपको चीज़ें मिल जाएंगी। नेक्स्ट हमारा फोर्थ लॉ, फोर्थ लॉ है save the time of the user. User का टाइम सेव करना है, ठीक है, या रीडर का टाइम सेव करना है। जो हमारा रीडर है वो बहुत वैल्यूएबल पर्सन है, उसके पास इतना टाइम नहीं है कि वो चीज़ें आके आपके यहाँ पे आए और जैसे ग्रॉसरी शॉप में लाइन लगी है, वो खड़ा रहे अपनी बुक लेकर, मेरा नंबर कब आएगा, तो उसका टाइम सेव करना है। वैसे ही रीडर बहुत ज़्यादा प्रमोट नहीं करते हैं या मतलब फील नहीं करते हैं गुड कि वो आके लाइब्रेरी में बैठे और अगर आप उनका टाइम किल करने लग जाएंगे लाइब्रेरी में कुछ बेसिक चीज़ों को लेकर, इशू करने में, रिटर्न करने में, बुक ढूंढने में, तो वो और ज़्यादा डी डिसएनकरेज होंगे या डीमोटिवेटेड होंगे लाइब्रेरी में आने के लिए। तो उनको टाइम, उनके टाइम को सेव करना हमारा प्राइम मोटिव होना चाहिए और ये लॉ, फोर्थ लॉ हमारा इसी चीज़ पे बेस्ड है। इसके इसके अगेन नाइन हमारे पास इम्प्लीमेंटेशन है। आ, मैं पहला इम्प्लीमेंटेशन पढ़ रहा हूँ, Open Access. लाइब्रेरी को एकदम ओपन करिए, यूज़र आए और अपनी बुक तक ईजिली पहुँच सके, उसका टाइम किल ना हो। सेकंड, लोकेशंस, लेबलिंग करिए सभी शेल्फ में, सभी शेल्फ्स में आप उसकी नंबरिंग करिए और शेल्फ्स का अरेंजमेंट इस तरह से करिए कि वो बहुत ईजिली लोकेट हो सके। कोई न्यू अराइवल्स आया तो उसका एक अलग कॉलम बना दीजिए, मैगजीन्स अलग रखिए, जर्नल्स अलग रखिए, न्यूज़पेपर्स अलग रखिए, story books, fictions, science, maths, commerce, humanities, सबका अलग अलग सेक्शंस बनाकर आप लाइब्रेरी को ईजिली एक्सेसिबल बनाइए ताकि रीडर्स बस आते ही अपने कॉर्नर पे जाए और उसको चीज़ें ईजिली एक्सेसिबल हो, रीडर्स का टाइम सेव हो। शेल्फ का अरेंजमेंट बहुत प्रॉपर करिए लेबलिंग और इन सब चीज़ों से करके। ये हमारा थर्ड पॉइंट था। Classification and cataloguing. Classification cataloguing के लिए अगेन हमारे पास बहुत स्पेसिफिक चैप्टर्स हैं, आगे हम लोग देखेंगे। बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ये है कि क्लासिफिकेशन यूज़र के लिए है, मतलब आप आपके पास बहुत सारी बुक्स हैं, वन लाख बुक्स हैं, अगर उन वन लाख बुक्स को बस एकदम ऐसे डंप की तरह एक जगह कहीं पे लगा दिया या शेल्फ में बस जहाँ मन किया जिस शेल्फ में जो रख दिया, तो बहुत हार्ड हो जाएगा, बहुत मेसी हो जाएगी आपकी लाइब्रेरी वहाँ से चीज़ों को निकालने के लिए, बुक्स को निकालने के लिए। इसलिए क्या करना है आपको, साइंस की बुक एक जगह, हिंदी की बुक एक जगह, मैथ्स की बुक एक जगह, लेकिन ये जो डिवीज़न होगा, जो ये क्लासिफिकेशन होगा, हिंदी अलग, मैथ अलग, साइंस अलग, ये क्लासिफिकेशन के लिए हमारे पास बहुत सारी स्कीम्स हैं, आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो क्लासिफिकेशन करिए बुक्स का अच्छे से और Cataloguing करिए, कौन सा राइटर, कौन सा पब्लिशर, कब पब्लिश हुई, कितनी बुक्स हैं, उन सब की डिटेल्स अगर लाइब्रेरियन अपने पास रखेगा, यूज़र आता है, उनसे कोई भी बुक मांगता है, वो तुरंत अपने डॉक्यूमेंट्स में चेक करके with in fraction of seconds वो उसको उसके बुक्स तक पहुंचा सकते हैं। इससे उसका टाइम सेव होगा। Issue and Return, इशू करना है और रिटर्न करना, बुक्स लाइब्रेरी से किसी रीडर को देना इशू और वापस उस रीडर से लेना रिटर्न। अब इशू और रिटर्न करने में भी बहुत टाइम टेकिंग, अगर हम मैनुअली चीज़ें करते हैं, मतलब रजिस्टर में मेंटेन करें, तो ये बहुत टाइम टेकिंग हो जाता है। कैसे? अगर आप राइट बुक्स लेकर राइटिंग कर रहे हैं, मतलब टाइटल लिख रहे हैं, फिर उसका डिटेल लिख रहे हैं, फिर जो यूज़र है उसका डिटेल, उसका नाम, एड्रेस सब लिख रहे हैं, बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है।
इसीलिए Library Science में कंप्यूटर का आना या डिजिटाइज होना, या मैं कहूँ कि उसको मॉडर्न इक्विपमेंट से लैस करना, जैसे बारकोड लगाकर, बारकोड अगर आप लगाते हैं सिर्फ बारकोड स्कैनर से आप कह सकते हैं, क्यूआर कोड लगाकर आप लाइब्रेरी की डिटेल्स को बहुत ईजिली, बस एक बार आपको मेहनत करनी है और उसके बाद आप बस स्कैन करिए या क्यूआर कोड से रीड करिए और तुरंत आपके सिस्टम में इशू और रिटर्न की प्रोसेस ईजिली हो जाती है। इसको करने से क्या होगा, टाइम सेव होगा। Reference Service, आप रीडर को यहाँ पे फालतू में मत परेशान करिए कि हाँ अरे देख लेंगे कल हो जाएगा, ऐसा नहीं। अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप तुरंत उसको रिफ़र करिए जहाँ पे वो बुक या वो डॉक्यूमेंट उसको ईजिली एक्सेस हो सकता है। नेक्स्ट हमारा डॉक्यूमेंट सर्विसेज। डॉक्यूमेंट सर्विसेज या Library Staff, हमारा जो Library Staff है या जो हमारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो इस तरह से एक्सेस होने चाहिए या रीडर्स को इस तरह से हमें बताना चाहिए, या हमारे जो Library Staff हैं वो इतने इक्विप्ड होने चाहिए कि रीडर्स को बिना परेशान किए, बिना उनका टाइम वेस्ट किए वो उनको उनके डॉक्यूमेंट्स तक पहुंचा सकें। ये था हमारा फोर्थ लॉ का इम्प्लीमेंटेशन। और अब हम लोग आगे पढ़ने जा रहे हैं फिफ्थ लॉ, जिसका नाम है library is a growing organism. Library is a growing organism. Organism मतलब यहाँ पे लाइब्रेरी को एक एक एनिमल या एक ह्यूमन की तरह माना गया है जो अपना साइज़ एक टाइम के बाद या टाइम के साथ साथ अपना साइज़ बड़ा करता है, मतलब उसको भी ग्रो करने के लिए स्पेस चाहिए। लेट सपोज़ आप लाइब्रेरी की बिल्डिंग बनाते समय, लाइब्रेरी को सेटअप करते समय आपने इस बात का ध्यान नहीं रखा तो होगा क्या, एक समय के बाद आपकी लाइब्रेरी बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड हो जाएगी, मतलब बहुत सारी बुक्स आपके पास रखी हैं लेकिन आपके पास, आपके रीडर के पास स्पेस नहीं है, रीडर को बैठने के लिए प्रॉपर स्पेस नहीं मिल पा रहा है, या बुक्स को ठीक से अरेंज करने के लिए शेल्फ्स एक्स्ट्रा लगाने के लिए आपके पास जगह नहीं है। जैसे एक छोटा बच्चा अगर वो पाँच साल का है तो उसको एक अलग तरह के कपड़ों या छोटे कपड़ों से हम उसको पहना सकते हैं, बट जब वो बड़ा हो रहा है, जब उसकी साइज़ बढ़ रहे हैं, जब वो ग्रो कर रहा है, तो उसके लिए हमें अलग तरह की कपड़ों की ज़रूरत होती है। इसी तरह लाइब्रेरी, हमारी लाइब्रेरी लाइब्रेरी सेटअप करते समय, लाइब्रेरी बनाते समय, लाइब्रेरी की बिल्डिंग या इंफ्रास्ट्रक्चर को डिज़ाइन करते समय इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि अगर आज लाइब्रेरी में दस हज़ार किताबें हैं तो वो एक टाइम के बाद एक लाख किताबें बनेंगी बनेंगी। आप उस हिसाब से लाइब्रेरी के इंफ्रास्ट्रक्चर को डिज़ाइन करिए ताकि ये हमारा जो फिफ्थ लॉ है वो इम्प्लीमेंट हो सके कि library is a growing organism. इसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए हमारे पास फिर से आठ पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है Balance Growth. लाइब्रेरी हमेशा ग्रो करेगी, ठीक है, और बैलेंस करेगी, मतलब धीरे धीरे ग्रो करेगी, एकदम अचानक से न बढ़ेगी न अचानक से घटेगी। इस बात का ध्यान रखकर हमें लाइब्रेरी की बिल्डिंग्स और लाइब्रेरी के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना चाहिए। नेक्स्ट है choice of classification scheme. Classification के बारे में अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं आगे, और लेकिन क्लासिफिकेशन करते समय हिंदी, इंग्लिश, मैथ की अलग अलग रैक्स और उनको अलग अलग चीज़ों बनाते समय वो हमें ध्यान रखना चाहिए कि आने वाले टाइम में ये चीज़ें जब क्लासीफाइड होंगी और ज़्यादा ब्रॉड होंगी तो हमें उसके लिए स्पेस हमारी लाइब्रेरी में बनी रहे।
नेक्स्ट है choice of the catalogue code. Catalogue करते समय, Cataloguing करते समय भी इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि आप किस तरह की Cataloguing की, Cataloguing कर रहे हैं, ताकि आने वाले टाइम में जब आपके पास एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा बुक्स हों, एक्स्ट्रा मैगजीन्स हों, आपके पास और रीडर्स के स्पेस बढ़े, तो वहाँ से आप ये चीज़ें मैनेज कर पाएँ। नेक्स्ट है मॉडर्नाइजेशन। लाइब्रेरी को हमेशा मॉडर्न करने का स्पेस मिलना चाहिए या स्कोप होना चाहिए। आज आपके पास सपोज़ करिए आप पहले मैनुअल काम करते थे रजिस्टर में, बट आपके पास कंप्यूटर आना चाहिए। कंप्यूटर के बाद हमें इशू रिटर्न करने के लिए भी बहुत मशीन्स हैं, उनके लिए भी हमें ये सब चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। मतलब मॉडर्नाइज का स्कोप लाइब्रेरी में हमेशा रहे, इस बात का ध्यान रखकर लाइब्रेरी की बिल्डिंग और लाइब्रेरी के स्टाफ्स को या लाइब्रेरी के फर्नीचर्स को हमें डेवलप करना चाहिए। Library Building, अभी हमने देखा लाइब्रेरी की बिल्डिंग्स और फर्नीचर्स को ध्यान में रखकर, फ्यूचर को ध्यान में रखकर आप डिज़ाइन करिए या उसको बनाइए। लाइब्रेरी में कुछ पुरानी बुक्स, बहुत ओल्ड बुक्स अगर आपके पास स्टोर हो गई हैं जो आप रीडर्स नहीं ध्यान देते हैं या टाइम के साथ साथ वो वो बुक्स आउटडेटेड हो चुकी हैं, तो आप उनका भी ध्यान रखिए कि उनको आप वाइंड ऑफ करिए, मतलब हटाइए उनको, अपने लाइब्रेरी रिकॉर्ड से ख़त्म करिए और उनकी जगह पे न्यू लाइब्रेरी बुक्स को स्पेस दीजिए ताकि वो वहाँ पे भी नई नई बुक्स का स्पेस वहाँ पे बना रहे। एक तरह से रिन्यू करने की चीज़ें आप हमेशा अपनी लाइब्रेरी में डेवलप करिए। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे फाइव लाइब्रेरी लॉज। इन फाइव लाइब्रेरी लॉज को आप अपनी बुक से पढ़िए। वीडियोस देखने के बाद जो भी इसके इम्प्लीमेंटेशन वाले टॉपिक्स हैं जो आपकी बुक में कहीं ना कहीं मेंशन होंगे ही, आप उनको पढ़िए। और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, मैं जो एक्स्ट्रा इम्प्लीमेंटेशन टॉपिक्स हैं मैं उनको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट करके आपको दे दूंगा साथ, ताकि आप अपने नोट्स बनाने के लिए आपको ईजी रहें। तो ये थे हमारे friends five law of library science. थोड़ा सा इसमें मॉडिफिकेशन हुआ था बीच में। एक हमारे Library Science से रिलेटेड ही स्कॉलर हैं जिनका नाम है माइकल ग्रोम। आपके पेज नंबर 106 और 107 में ये जानकारी दी गई। इन्होंने अलग तरीके से Library Science को, मतलब इन्हीं five law of library science को थोड़ा सा अलग तरीके से प्रेजेंट करने की या मॉडिफिकेशन करने की कोशिश की थी इसी Library Science में। वो आपका पेज नंबर 107 में दिया हुआ है, मैं थोड़ा सा पढ़ लेता हूँ। पहला है library library serve serve humanity. Second है respect all form of knowledge it communicated. Third है use technology intellectual to enhance services. Fourth, promote free access of knowledge. And fifth, honour of the past, create the future. ये कुछ फाइव लॉ हैं, बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं, बट इसका मॉडिफिकेशन हम लोग कहीं ना कहीं uh, हमें देखना होता है कि क्या मॉडिफिकेशन हुआ, तो उसके बारे में ये। बट ये फाइव नहीं, दो और इन्होंने दिए थे। सिक्स्थ लॉ आपकी बुक वन हंड्रेड सेवन में ही लिखा हुआ है, Every Reader His लाइब्रेरी और every writer his contribute to library. So friends, ये था हमारा लाइब्रेरी का आज fourth unit complete. I hope video आपको अच्छी लग रही होंगी। अगर इन्फॉर्मेटिव हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर करिए, लाइक करिए। Thank you.